Good morning students. In the previous class we learn about these और दैट. पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को दीज और दैट समझाया था। Today I teach you these और दोज. आज मैं आप लोगों को दीज और दोज के बारे में बताऊंगी, ठीक है। दीज और दैट मैंने बताया था कि जो वस्तु, जो भी चीज़ हमारे नज़दीक में होती है उसमें हम लोग दीज़ का यूज़ करते हैं। लेकिन कोई भी चीज़ अगर कुछ दूरी पे होती है, हम लोगों से कुछ दूरी पे होती है, तो वहाँ पे हम लोग डैट का यूज़ करते हैं। और ये एक चीज़ के लिए, यहाँ पे दीज़ का यूज़ हम लोग एक चीज़ के लिए करते हैं, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे दीज़, दीज़ का यूज़ हम लोग जब कोई एक से ज़्यादा मात्रा में रहती है तो वहाँ पे हम लोग दीज़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे है दीज़ आर बनानास. यहाँ पे एक बनाना नहीं, यहाँ पे बहुत सारे बनानास हैं, इसलिए यहाँ पे हम लोग दीज़ का यूज़ करें हैं, दीज़ आर बनानास. फिर यहाँ पे है दोज आर शीप्स. ये दूरी पे है, ये शीप्स जो है ये कहाँ पे है, दूरी पे है और एक से ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पे हम लोग दोज का यूज़ किए हैं और यहाँ पे एस लग गया है शीप्स। जब एक से ज़्यादा चीज़ होती है, एक से ज़्यादा मात्रा में कोई भी चीज़ होती है तो वहाँ पे हम लोग एस का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हो गया दोज आर शीप्स. ये क्या है, ये शीप्स थोड़ी दूरी पे है तो यहाँ पे हम लोग दोज का यूज़ किए हैं। और यहाँ पे बनानास जो है ये एक से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग दीज़ का यूज़ किए हैं और यहाँ पे एस लग गया है बनानास। तो ये क्या हो गया, these are bananas, those are sheeps, ठीक है। अब इसी तरह यहाँ पे है दीज आर काउस. यहाँ पे क्या है, काउस है और काउस जो है वो एक से ज़्यादा है तो यहाँ पे हो गया काउस, दीज आर काउस. फिर यहाँ पे दीज आर बिग काउस, एक से ज़्यादा है और क्या है, बिग काउस है, बड़े काउस है, तो दीज आर बिग काउस. फिर यहाँ पे दोज आर बॉक्सेस. यहाँ पे जो बॉक्सेस है वो क्या है, एक से ज़्यादा है, ठीक है, एक से ज़्यादा है तो यहाँ पे हो गया दोज आर बॉक्सेस. फिर यहाँ पे क्या है, दोज आर हेवी बॉक्सेस, मतलब दोज आर हेवी मतलब क्या होता है, भारी, मतलब भारी बॉक्सेस है और एक से ज़्यादा बॉक्सेस है, ठीक है। तो इसे आप लोगों को क्या करना है, इसे आप लोगों को पढ़ना है। These are bananas, those are sheeps, these are cows, these are big cows, those are boxes, those are heavy boxes. इसे आप लोगों को कॉपी में अच्छे से लिखना है, ठीक है। लिखने के बाद आप लोगों को पढ़ते पढ़ते लिखना है और फिर लिखने के बाद आप लोगों को इसे <clears throat> अच्छे से याद करना है, समझना है कि दीज का यूज़ कहाँ करते हैं, दोज़ का यूज़ कहाँ करते हैं, ठीक है। Thank you.